Praise the Lord. मेरा नाम Anil Kochar है। कई दिनों से बहनों भाइयों, मैं सोच रहा था कि कुछ ऐसी भावनाएं, कुछ ऐसे विचार मैं आपके सामने लेकर आऊं जो बड़े-बड़े प्रचार में छुप जाते हैं। बाइबल में कई ऐसी भावनाएं हैं, बाइबल में कई ऐसे रिश्तों के ऊपर बात की गई है जो हमें पता होना चाहिए, जो हमें समझ में आनी चाहिए। इसलिए मैं इन छोटे वीडियोस के द्वारा आपको उन बातों तक पहुंचाऊंगा जो बातें आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं और जो बातें आपको परमेश्वर के और करीब लाएंगी। और अगर आप इन भावनाओं, इन विचारों को अवॉइड करेंगे तो परमेश्वर से दूर हो सकते हैं। इसलिए मैंने बहुत प्रार्थना की और पवित्र आत्मा ने मुझे उत्तर दिया। पवित्र आत्मा ने मुझे बताया कि मैं इन छोटे-छोटे वीडियोस के द्वारा आप तक उन विचारों तक को पहुंचाऊं जो बहुत ही बहुत ज़रूरी है। आमीन। तो मैं विश्वास करता हूं कि यह आपको जो आज का विचार है बहुत अच्छा लगेगा, ये जो भावना है जो आपको अच्छी लगेगी, और इसको और शेयर करिए और बहुतों तक पहुंचाइए ताकि लोग आशीष पाएं। मेरा मकसद यही है कि मेरे वीडियोस लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचे और उनको आशीष मिले। Praise the Lord, hallelujah. आप लोगों के फ़ोन आते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है। प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे। आज का वीडियो जो मैंने लिया है रिश्तों पर लिया है। आज का टाइटल जैसे मैंने आपको बताया कि याकूब अपने बेटों के साथ भेदभाव क्यों करता था। याकूब के बारह बेटे थे और एक बेटी थी, लेकिन अगर आप देखेंगे तो याकूब के ग्यारह, ग्यारह बेटे भेड़ चराने के लिए, बकरी चराने के लिए जाते थे, चरवाहे थे, और एक बेटा यूसुफ जो था वो सतरंगा का अंगरखा पहनता था और लगता था कि याकूब यूसुफ से बहुत प्यार करता है। मेरे भाई, मेरी बहन, आपका स्वभाव आपको परमेश्वर के करीब लेकर आता है। हम जो दिन भर अपना जीवन बिताते हैं, बहुत जरूरी है कि हम कैसे बिताते हैं, हम अपने घर में कैसे रहते हैं, हमारा स्वभाव हमारे माँ-बाप के साथ कैसा है, हमारे भाई-बहनों के साथ कैसा है, हमारी पत्नी के साथ, हमारे पति के साथ कैसा है, हमारे बच्चों के साथ कैसा है, हमारे पड़ोसियों के साथ कैसा है। ये बहुत जरूरी है। हम यूं ही मसीह नहीं बन गए हैं। मसीहत एक बहुत ही परिपक्व अस्तित्व देता है। अगर आप मसीह की बात करेंगे तो पूर्ण रूप से आपको यीशु के जैसा स्वभाव ही अपने अंदर लाना पड़ेगा। इसलिए आपको पूरी ईमानदारी के संग अपने जीवन को बिताना पड़ेगा, पूरी ईमानदारी के संग परमेश्वर के चरणों में रहना पड़ेगा, पूरी ईमानदारी के साथ, दीनता और नम्रता के साथ, क्षमा की भावना करते हुए आनंद के साथ अपने जीवन को बिताना पड़ेगा। तभी आप उस मसीह के स्वभाव के अनुसार अपने जीवन को बिता सकते हैं। यहां मैं बात कर रहा हूं याकूब क्यों अपने बेटों के साथ भेदभाव करता था।
यूसुफ जो कि राहेल का बेटा था, आप सब जानते हैं कि याकूब की पहली पसंद राहेल थी। उसके बाद लाबान ने धोखा दिया और लिया से शादी करवा दी याकूब की, और लिया से छह बच्चे हुए, रूबेन, शमौन, लेवी, यहूदा, इस्साकार, जबूलून, और बाकी दो जाति, दो जो उसकी दासियां थीं, जिल्फा और बिल्हा, उनसे हुए, और राहेल से दो बच्चे हुए, और दीना हुई लिया से। तो कहने का मतलब यह है कि याकूब जो है वो राहेल से प्यार करता था, लेकिन याकूब जब शेकेम में गया और शेकेम का जो, शेकेम राजा का जो बेटा था, हमोर का बेटा था, उसने दीना को देखा। दीना बहुत खूबसूरत थी और उसने दीना का बलात्कार कर दिया। याकूब इस समस्या से बहुत उलझा हुआ था कि उसके संग, उसकी बेटी के संग क्या हो गया। उसके बेटे जो थे वो गए हुए थे, बाहर गए हुए थे। जब वो बाहर से आए और उनको पता लगा कि साहब शेकेम का जो राजा है उसके पुत्र ने मेरी बच्ची के साथ, हमारी बहन के संग क्या किया, तो उनका खून खौल गया। परमेश्वर हमें क्या सिखाता है? क्षमा करना। परमेश्वर हमें सिखाता है कि जब कोई तुम्हें सताता है तो उनके लिए प्रार्थना करो। याकूब का प्रभाव, याकूब पर अपने पुत्रों का प्रभाव ज्यादा था, इसलिए वो उन्हें रोक नहीं पाया। और जब उन पुत्रों ने ये विचार किया कि नहीं, हम शेकेम के राजा और उसके पुत्र और पूरे गांव को हम खत्म कर देंगे क्योंकि इन्होंने हमारी बेटी के साथ बलात्कार किया है, उसको भ्रष्ट किया है, और वो उनके चंगुल में थी। गुस्सा आना लाजमी था, लेकिन उन्होंने क्या किया, शामौन और लेवी ने उनको कत्ल कर दिया, जो कि याकूब नहीं चाहता था। याकूब नहीं चाहता था। ये गोत्र जो बारह गोत्र थे उसके वही आधार थे इज़राइल का। Praise the Lord. ना परमेश्वर चाहता था, ना याकूब चाहता था कि शामौन और लेवी हत्यारे बन जाएं, लेकिन वो हत्यारे बन गए। और दूसरी बात, रूबेन जो कि याकूब का पहलौठा था, उसने याकूब की पत्नी जो कि उसकी दासी थी जिल्फा बिल्हा, उनके साथ उसने, बिल्हा के साथ उसने कुकर्म किया, यानी कि अपनी मां के साथ उसने कुकर्म किया रूबेन ने। इसलिए पहलौठेपन का अधिकार उससे छीन लिया गया और वो पहलौठेपन का अधिकार यूसुफ को दिया गया। इसलिए उसको अंगरखा दिया गया ताकि उस अंगरखा को पहनकर वो उनमें से अलग दिखे और उनसे बार बार बोला गया। जब भी ये लोग चरवाहे, जब भी ये भेड़ बकरियाँ चराने के लिए जाते थे तो यूसुफ उनके पीछे जाता था। मैं एक वचन पढ़ रहा था आज और इस वचन ने मेरी बुद्धि को थोड़ा झंझोड़ा। उसमें क्या लिखा हुआ है, उत्पत्ति सैंतीस में अगर तेरहवां पढ़ेंगे, तब इज़राइल ने यूसुफ से कहा, क्या तेरे भाई शक्केम में भेड़ बकरियाँ नहीं चरा रहे हैं? अब मैं तुझे उनके पास भेजता हूँ। और उसने उससे कहा, मैं जाऊँगा। भेड़ बकरियाँ चराने में ऐसी क्या गलत बात वो कर सकते थे? क्या गलत बात कर सकते थे कि यूसुफ को भेजा जा रहा है? पहले भी अगर हम वचन सैंतीसवां अध्याय पढ़ेंगे तो उसके बिगनिंग में लिखा हुआ है कि वो उनकी बुराइयों को देखकर आता था। इसका मतलब वो क्या बुराई करते थे? बहनों भाइयों, कभी-कभी हम छोटी-मोटी गलतियों को महसूस नहीं करते हैं। कभी-कभी हम छोटी-मोटी गलतियों को नजरअंदाज कर देते हैं। हम अपने माँ-बाप का विश्वास खो देते हैं। हम अपने स्वभाव में कटुता ले आते हैं। हम अपने स्वभाव में स्वार्थ ले आते हैं। कभी-कभी हम आज्ञा नहीं मानते हैं। कभी-कभी हम चर्च ना जाना आम बात समझते हैं। आजकल मैं देखता हूँ कि चर्चेस में जो बहनें हैं वो सिर पर पल्लू नहीं रखती हैं, छोटे-छोटे कपड़े पहन के चर्च में आती हैं, जो कि बहुत गलत है, बाइबल में नहीं लिखा हुआ है। लेकिन उनके लिए छोटी बात है कि क्या हुआ अगर हमने अपने बाल नहीं ढके, क्या हुआ अगर हमने छोटे कपड़े पहने, क्या हुआ अगर मैंने बहुत साज श्रृंगार कर लिया, क्या हुआ अगर मैंने गहने पहन लिए। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरी बच्चियों, आपको ये समझना चाहिए कि परमेश्वर पवित्र है और वो चाहता है कि हम में उसकी पवित्रता बनी रहे। हम कोई भी ऐसा काम ना करें हमारे चलने उठने से। याद है आपको भजन संहिता एक सौ उनतालीस, उसमें लिखा हुआ कि मैं तेरा चलना उठना भी जानता हूँ। यस, परमेश्वर देखता है आपके चलने उठने को, आप कैसे चलते हैं, आप कैसे उठते हैं, आप कैसे बात करते हैं। हमारे अंदर पूरी मसीहत होनी चाहिए, हमारे अंदर पूरा मसीह जीवन, मसीह हम में वास है, वास करता है, इसलिए हम मसीह हैं। यदि कोई मसीह में है, यदि कोई नई सृष्टि में तो वो मसीह में है तो वो नई सृष्टि है। अगर आप में मसीह नहीं है तो आप नई सृष्टि नहीं है। तो यहाँ जो याकूब के बेटे हैं, उन्होंने अपने, उन्होंने अपने कामों से ऐसा सब, ऐसा प्रभाव अपने पिता याकूब पर डाला कि वो उन पर शक करता था, जरा जरा सी बात पर शक करता था।
आज भी ऐसा ही होता है। आज माँ बाप अपने बेटे की छोटी छोटी बातों पर शक करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आजकल के बच्चे झूठ बोलते हैं। कॉलेज जा रहे हैं, किस समय जा रहे हैं, झूठ बोलते हैं। कितने बजे लेक्चर है, झूठ बोलते हैं। कितने बजे वापस आएंगे, झूठ बोलते हैं। आज किससे मिले थे, झूठ बोलते हैं। ये छोटी छोटी बातें, और वो समझते हैं कि अरे ये हमारी पर्सनल लाइफ है। बच्चे समझते हैं कि हमारी पर्सनल लाइफ है कि अगर हम अपने जो पर्सनल चीज़ें हैं उनसे क्यों हम अपने माँ बाप को शेयर करें। यानी कि दोस्ती यारी कैसे हो रही है, कैसे घूम रहे हैं, कैफ़े में गए थे, डिस्को में गए थे, Facebook देख रहे थे, क्या देख रहे थे। आजकल इसीलिए फ़ोन पर एक एक लॉक है, Facebook का अलग लॉक है, Youtube का अलग लॉक है, व्हाट्सअप का अलग लॉक है, लॉक है। क्यों लॉक है? कहीं तो कुछ गलत है। अगर लॉक है, क्योंकि हमारा फ़ोन तो खाली रहता है, बिल्कुल फ्री, आप चाहें तो आप भी आकर मेरा फ़ोन चेक कर सकते हैं। लॉक क्यों? इसका मतलब आप समझते हैं कि जो चीज़ आप देख रहे हैं वो गलत है। अगर आप ये समझते हैं कि जो चीज़ आप देख रहे हैं गलत है तो वो पाप है। और अगर वो पाप है तो आप क्यों कर रहे हैं? आपकी नज़र में अगर छोटा है, हो सकता है परमेश्वर की दृष्टि में बहुत बड़ा पाप हो वो। अगर आप वो पाप कर रहे हैं जो परमेश्वर की दृष्टि में बड़ा है और आपकी नज़र में छोटा है, तो मेरे भाई मेरी बहन, नहीं, हमें उससे निकलना है, क्योंकि ये छोटा पाप ही आपको बड़े पाप की ओर लेकर जाएगा। ये छोटा सा पाप ही आपको परमेश्वर से दूर कर देगा। Praise the Lord. हमें परमेश्वर के करीब रहना है, अंतिम समय है। हमें जितना परमेश्वर के स्वभाव में बने रहना है। इसलिए पौलुस कहता है कि जैसा यीशु का स्वभाव है वैसा ही तुम्हारा स्वभाव हो। यानी कि वो स्वभाव हम में हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि उसकी आत्मा हमारे अंदर है। वो आत्मा हमें शक्ति देती है। वो आत्मा हमें वो स्वभाव हमारे अंदर पवित्र आत्मा क्यों है, कभी सोचा आपने? ताकि परमेश्वर का, यीशु का स्वभाव हम में आए। यही तो वो चाहता है यीशु। परमेश्वर यही चाहता है कि यीशु का स्वभाव हम में रहे। इसलिए नौ वरदान जो पवित्र आत्मा के हैं वो हमारे अंदर बने, हमारे अंदर प्रकट हों। इसलिए पवित्र आत्मा का हमारे अंदर होना जरूरी है। और परमेश्वर चाहता है कि उसकी आत्मा, वो पवित्र आत्मा की सहायता से हम अपने जीवन को चलाएं, ताकि हम उन वरदानों के अनुसार अपने जीवन को निभा सकें। तो यहां पर आपने देखा कि याकूब के बेटे शेकेम में गए भेड़ बकरियां चराने के लिए, लेकिन उसने यूसुफ को भेजा।
Praise the Lord. मैं आपसे सिर्फ इतना ही आज इस छोटे से संदेश के द्वारा आपको बताना चाहता हूं कि हम अपने पल पल के एक्सप्रेशंस को ध्यान दें, हम अपने छोटे से छोटे विचार पर ध्यान दें, हम अपने छोटे से छोटे कार्यों पर भी ध्यान दें। जब हम बात, बात करते हैं किसी से तो हमने कैसे बात की, हम जब किसी के घर में जाकर बैठते हैं तो हम कैसे बैठते हैं, हमें कैसे बैठना चाहिए था, हमने जब किसी घर में कुछ मांगा तो कैसे मांगना चाहिए था। हम अपने घर में मांगते हैं, अपनी मां को क्या समझते हैं। आजकल बच्चे अपनी मां को नौकरानी समझते हैं, हक समझते हैं कि अरे नहीं, वो बैठेगी, इंतजार करेगी, मां बैठेगी, हमारा हक है, मां हम बच्चे हैं, थोड़ा दुखी होगा होगा, मां है। गलत है, बिल्कुल गलत है। हमें अपनी मां को सुख देना है। यीशु मसीह स्वर्ग छोड़कर धरती पर हमें सुख देने के लिए आया था। यीशु मसीह स्वर्ग छोड़कर धरती पर हमारी सेवा करने के लिए आया था, सेवा करवाने नहीं आया था। इसलिए ये विचार आज के यूथ का जो है कि हम सेवा करवाएं, चाहे वो अपने माँ-बाप से करवा रहे हैं, चाहे वो हम अपने पड़ोसी से अपने दोस्तों से करवा रहे हैं, ये थॉट गलत है। और ये विचार, ये थॉट ही आपको गलत रास्ते पर, गलत तरीके से चलने पर आमादा करता है। इसलिए प्लीज हम अपने आप को समझें, विनम्रता के साथ एक एक पल को हम जांचें। रोज जब हम रात को सोते हैं, प्रार्थना करते हैं, आप 10 मिनट अपने आप को दीजिए कि आज आपने क्या किया है, कैसे जीवन को बिताया है, कैसे आप जब कॉलेज गए थे तो आपने क्या किया, किससे हमने कैसे बात की, कैसे विचार का हमने कैसे उनके विचारों का जवाब दिया, कैसे हमने देखा, कैसे हमने सुना। इन सारी चीज़ों पर ध्यान दीजिए ताकि हम अपनी पवित्रता को अपने अंदर बना के रखें और परमेश्वर की महिमा करें। मेरे भाई, मेरे बहन, इस अंतिम समय में जरूरी है कि हम परमेश्वर को पूरी ईमानदारी के साथ अपना लें। कुछ समय के लिए नहीं, संडे के लिए नहीं, सुबह की प्रार्थना के वक्त ही नहीं, बाइबल पढ़ते समय ही नहीं, हर पल हमें परमेश्वर की जरूरत है। हर पल हमें परमेश्वर की बुद्धि की जरूरत है। हमेशा ये प्रार्थना करते रहिए कि मेरा हर काम परमेश्वर की बुद्धि के अनुसार हो। समझ को मैं, यीशु की समझ को मैं स्वीकार करूं और अपने जीवन में उसका उपयोग करूं। मैं विश्वास करता हूं कि छोटा सा वचन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज इसको शेयर करिए और दूसरों तक पहुंचाइए। और अगर आपको ऐसे विचार अच्छे लगे, आप ये समझते हैं कि ऐसे छोटे-छोटे विचारों को मैं और लाऊं, तो प्लीज़ कमेंट में लिखिए कि आपको ऐसे ऐसे विचार और चाहिए। तो मैं बहुत सी चीज़ें हैं मेरे साथ, बहुत सी चीज़ें मुझे परमेश्वर ने दी है प्रकाशन के रूप में, इन छोटे-छोटे वीडियोस के द्वारा मैं आपको बता सकता हूँ।
वो मेरे लिए प्रार्थना करते रहिए ताकि मैं यूं ही परमेश्वर की सेवा करता रहूं, यीशु मसीह की सेवा करता रहूं। प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे। मैं आप सबके लिए प्रार्थना करता हूं कि आप सबका जीवन अद्भुत और आशीषितमय रहे, आप दूसरों के लिए आशीष का कारण बने। God bless you.